जैसा खाए अन्न वैसा होए मन, जैसा पिए पानी वैसी होए वाणी।
जय जिनेंद्र, स्वागत है आप सबका जैन शुद्ध व्यंजन में। आज हम बनाने जा रहे हैं आम की गुठली की सब्ज़ी। तो देखिए, यह सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और बहुत ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक होती है। इसके लिए हमें चाहिए आम की गुठलियाँ। जो आम के बीज की गुठली बचती है उसे हम थोड़ा सुखा के इस तरीके से फोड़ लेंगे और उसे पानी में थोड़ी सी देर गला लेंगे ताकि उसके ऊपर का जो तोरापन है वो निकल जाए। इस तरीके से हम इसे थोड़ी सी देर एक डेढ़ घंटा भिगा के रखेंगे। उसके बाद हम इसे प्रेशर कुकर में दो से तीन सीटियाँ ले लेंगे। इसका पानी अलग कर लेंगे क्योंकि इसमें जो पानी निकलता है वो बहुत तोरा और आयरन वाला होता है, तो हमने इसका पानी अलग कर लिया। और जो ऊपर की गुठलियाँ हैं इसको आप अपने मन चाहे किसी भी शेप में जैसा आप चाहें वैसे इसको आप कट कर सकते हैं। और इसे कट करने के बाद हम इसका लगाएंगे बघार। तो देखिए, हमें बघार लगाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता है। हमें चाहिए सारे मसाले बघार के, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, सौंफ, जीरा, अमचूर पाउडर। हमें चाहिए मूंगफली के दाने और उसके साथ ही हमें चाहिए थोड़ा सा हमारा गरम मसाला, या फिर आप ठंडा सब्जी मसाला भी प्रयोग कर सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो, दोनों में से कर सकते हैं। हमें चाहिए सेंधा नमक और थोड़ी सी खांड शुगर। इसके साथ हम, हम थोड़ा सा तेल लेंगे। हम चाहे सरसों का तेल लें, चाहे मूंगफली का तेल भी ले सकते हैं। तो हमने एक थोड़ा सा तेल लिया है, उसमें राई जीरा डाल देंगे और लाल मिर्ची खड़ी डाल देंगे, या फिर हमें हरी मिर्ची डालना हो तो हम हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। उसके बाद हमने इन इसमें सारे मसाले डालेंगे और गुठली जो हमारी कट की हुई रखी थी वो गुठली डाल देंगे और सारे मसाले मिला के उसे हम थोड़ा सा चला लेंगे और ढककर हम 10 मिनट के करीब उसको पकाएंगे। बीच-बीच में आप उसको चेक करते रहें कि नहीं सब्ज़ी कहीं हमारी जल ना जाए। उसके बाद हम उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे आवश्यकता अनुसार, आधी कटोरी पानी सफिशिएंट है। उसके बाद हम उसे पाँच से सात मिनट और अच्छे से पका लेंगे। देखिए, हमारी ये सब्ज़ी काफ़ी पक चुकी है क्योंकि ऑलरेडी हमने इसे कुकर में कुक कर लिया है, तो इसे हमें बहुत ज़्यादा बेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए, इस तरीके से हम इन गुठलियों से भी बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बना सकते हैं। हमें इसमें अगर आवश्यकता लगे तो हम इसमें थोड़ा सा ऑयल और ऐड कर सकते हैं क्योंकि हमने पहले बहुत कम ऑयल डाला है। लेकिन हम ऑयल में बनाना चाहते हैं तो उसमें बस थोड़े से पानी की मात्रा से ये अच्छी तरीके से बेक हो जाएगी। अब देखिए, ये जो हमने गुठली की सब्ज़ी बनाई है इसको भी हम बहुत तरीके से बना सकते हैं। अभी यहाँ वीडियो हमारा लंबा हो जाएगा इसलिए हमने एक ही तरह से बनाई है। अभी हम दूसरे तरह से वीडियो, जो दूसरे वीडियो में आपको दूसरे तरीके से भी इसको बनाना बताएंगे कि किस तरीके से हम इस आम की गुठली की सब्ज़ी को बना सकते हैं। तो देखिए, ये आम की गुठलियाँ ये बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक होती हैं, इसीलिए इसकी सब्ज़ी और टेस्टी भी लगती है, इसलिए इसकी सब्ज़ी का प्रयोग करना अच्छा होता है स्वास्थ्य के लिए। तो आप जब भी गुठली आम खाएं उसकी गुठली को ना फेंकें, उसका पाउडर भी बना के रख सकते हैं और उससे जो व्यंजन बनते हैं वो बनाएं और इस तरीके से स्वस्थ रहें। जय जिनेंद्र।